अज मैं आप लोग के समख से ब्याठरन का यह दुभाद विसेशन लेगर उपस्तित हूँ कच्छा आठवी के लिए तो सबसे पहले मैं इसकी परिहासा बता देता हूँ कि विसेशन कहा किसे जाता है संग्या या सर्वनाम की विसेशन बताने वाज़र शब विसेशन कहा जाता है विसेशन से दो शब और जुड़ा है विसेशन क्रिया विसेशन और प्रविसेशन लेकिन तीनों में अंतर जाने विसेशन संग्या या सर्वनाम की विसेशन को बताता है क्रिया विसेशन की विसेशता को बताता है और प्रविसेशन जो विसेशन की विसेशता को बताता है तो सबसे पहले आज हम विसेशन की बात करते हैं और विसेशन के भेदों को बताते हैं तो इसके चार बहुते हैं, पहला बहुते हैं, गुनवाचक विसेसर, जब किसी संग्या या सर्वनाम की विसेस्ता, गुन, रूप, रंग, धर्म, अवस्था क्या अधार पर बताया जाता हो, वह करलाता है गुनवाचक विसेसर, जैसे गाय काली है, काली विसेसर, लड़का लंबा है, लंबा विसेसर, सिछक विद्वान है, विद्वान, शब्द विसेसर, तो जब किसी वस्तु की विसेस्ता, किसी संग्या या सर्वनाम की विसेस्ता, गुन के अधार पर बतायी जाती हो, उसे कहा जाता है गुनवाचक अब संख्या वाचन असर, संख्या, गिन्ति जब किसी संग्या यस्थना आपी इसे इसका गिन्ति क्या अधार पर, गर्ना क्या अधार पर, संख्या क्या अधार पर बताई जाली हो उसे राजाता है संख्या वाचन अधार पर्च्छा में चार गिज्यां की पढ़ रहे हैं, चार सब योगा वा संख्या वाचन अधार पर लेकिन इसके भी लोग ये लोगते हैं, एक निश्चित संख्या वाचन अधार पर बताने वाले जो शब्द होते हैं, वा निश्चित विश्यसन तो है लेकिन वह मिश्चित नहीं बता पाते हैं क्योंकि उसमें अमिश्चिता होती है जैसे कुछ विध्याथी इसमें निश्चित नहीं कि कितने हैं तो विध्याथी तो हैं इसमें निश्चित नहीं कि कितने हैं लेकिन जो ही हम कहा देते हैं कि पचीस लोग मेरे घर में आये हैं, तो पचीस सब ये मिश्चित है कि मेरे घर में आने वाले लोग की विशेशता केतनी है तो पचीस है, तो संध्यावाचक विशेशंग, दो प्रकाते, मिश्चित संध्यावाचक विशेशंग और और परिमान वाचक हुआ इसे से, जब किसी वस्तु की विसिस्ता, किसी सभ्याजदध दवनाकी विसिता, मात्रा क्या धरिकर बताई जाती हो? उसे कहा जाता है परिमान वाचक हुआ. परिमार्ण मात्रा हम कहते हैं चार किलो चीन जिसे मापा ये सौल अज्टवト पसके सबताते हैं मातरा क्या धर। घुम्र domains कि अधरपर नहीं मातरा क्या धर. जो मातरा क्या धरपर बताई जाती हो उसे कहा जाता है परिमार्ण बाचाह भी सिसेशन और जैसे हम कहते हैं मुझे कुछ ची में खरीबनी है निश्चित परिमानवाचक ने हुआ और निश्चित परिमानवाचक हुआ लेकिन मैं कहता हूं मुझे तीन लीटर तेल बाजार से दाना है तीन लीटर तेल यह हो गया निश्चित परिमानवाचक निश्चित परिमानवाचक और और निष्टित परिमान वाचत ये दोनों परिमान वाचत के दिए अगला है सार्वनामिक विसेशन तीन गुण वाचत, संख्या वाचत, परिमान वाचत से ये भिन्य जब संख्या या सर्वनाम वाच्य में आते हो और उसकी विसेशन बताई जाते हो तो वाच्या वाचत होता है, संख्या वाचत होता है या परिमान वाचत होता है लेकिन जब वाक्य में सर्वनाम आता हो और सर्वनाम सर्वनाम का कादिना करके वह विसेशन का कादि करता हो तो यह कहलाता है सर्वनाम विसेशन यह ऐसे समझेए जब वाक्य में सर्वनाम विसेशन के रुप में परियुक्त होता हो तो वह कहलाता है सर्वनाम विसेशन जैसे यह सर्वनाम की विशेस्ता बताने वाले जो शक्द है वा स्तर्वनाम है और नाम जो मिशेस्तन का काल करता हो तो वह करलाता है शुद्ध बोलने के लिए, शुद्ध पढ़ने के लिए, शुद्ध लिखने के लिए व्याकरन की आवशकता निश्चिक है, व्याकरन पर ज्यादा ध्यान दें, हिंदी तभी शुद्ध आप बोल पाएंगे, तभी शुद्ध लिख पाएंगे, तभी शु नाम की विसेस्ता बताने वाले शब्द कहलाते हैं विसेस्ता लेकिन जब क्रिया की विसेस्ता बताई जाती है तो उसे कहा जाता है क्रिया विसेस्ता जैसे सिक्षट जोर-जोर से पढ़ा रहे थे पढ़ाना शब्द है क्रिया लेकिन उसकी विसेस्ता बताने वाले जो शब कराड जोर जोर से आया हैं वह स्थ आलाती है .ॉआ वह सुंदर स्थ विसे旨 है लेकिरससद के पहले हमने लगा दिया है वह सुnhर वह बहुत सुंदर है बहुत सब्स है व्हें व्हण शाहती है व्हद है व्हाम प्रविसे thanking आपमें पढ़ा जाना व्हाय समझा- sticks और व॥ आप से मुंको, आप सेस्ट आप मुला हुआ